हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है इंशा है मैं फब्लिक स्पिकिंग ट्रेनर हूं दोस्तो बहुत सारे लोगों की हमें कॉल आती है और वो लोग हमें पूछते है कि सर मैं बोलता बहुत फास्ट हूं तो मैं मेरी बोलने की speed को slow कैसे कर सकता हूँ मैं मेरी बोलने की speed को control में कैसे ला सकता हूँ आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं हमने already एक वीडियो इस topic के उपर बना ली है मतलब की हमने past में बनाई हुई है कि जिसमें भी हमने आपको tips दीए हुए है तो अगर आप चाहें तो इस वीडियो को भी देख सकते हैं ये वीडियो के link हम नीचे description के अंदर रख देंगे तो इस वीडियो के complete हो जाने के बाद आप उस वीडियो को एक बार देखिएगा आगे जाने से पहले हम आपको कहना चाहेंगे कि अगर आप अपने whatsapp number के उपर हमारे सारे वीडियो की link पाना चाहते है और भी हमारे training के updates पाना चाहते है तो नीचे comment box के अंदर आप हमें आपका whatsapp number दे सकते है हम आपको आपके whatsapp number के उपर updates भेजेंगे आज के इस वीडियो में स्पीड को कैसे कंट्रोल में रखना चाहिए उसके लिए हम आपको तीन टिप्स देने वाले है उन तीनों टिप्स में से सबसे पहले टिप है कि किसी व्यक्ति को अब्जव करने के लिए रखिए ताकि वो आपकी गलतियों को बता सके अब इसको डीटेल में जानते है आप जब बोल रहे है तब आप किसी व्यक्ति को कहिए कि वो व्यक्ति आपको अब्जव करे अब ये चीज जो है वो आपको कंटिनियोजली किसी के द्वारा करवाने की जरूरत नहीं है लेकिन हर रोज किसी एक व्यक्ति को आप कह सकते है उदाहरन के तोर पर आप अपने family member को कह सकते है आप अपने friend को कह सकते है आप अपने office के colleague को कह सकते है उनको कहिए कि मैं इस समय से इस समय के बीच में जो भी बोलता हूँ आप मुझे अच्छे से observe कीजिएगा और जो भी मैं गलती कर रहा हूँ वो आप मुझे बताईएगा अब इसको और भी clearly हम आपको बताते है हमारे experience के उपर से हम हमारे training program के अंदर क्या करते है कि हमारे जो client होते है हमारे client के बोलने की speed अगर जादा होती है तो हम उनको बहुत ध्यान से observe करते है हमारे एक गंटे के सेशन के अंदर कभी-कबार वो सवा गंटा-डेट गंटा भी हो जाता है तो उस session के अंदर हम हमारे client के बोलने की speed को बहुत ध्यान से observe करते है और हम उनको उनकी गल्ती हर थोड़ी देर के बाद बताते रहते हैं जब वह लोग गल्ती करते हैं तो हम उनको कहते हैं कि अच्छा इस वाकtar को फिर से बोलिए तो उनको पता चल जाता है कि हम उन्हें इसलिए कह रहा है क्योंकि वो बोलने की speed को control नहीं कर पा रहा है इसलिए जब हम उनको कहते हैं कि इस वाक्यों को फिर से एक बार बोलिये तो वो जब फिर से बोलते हैं तो उनकी speed अच्छे से वो maintain करके बोलते हैं मतलब कि उनकी fast speed जो होती है वो speed कम हो जाती है control में आ जाती है और दीरे दीरे ये उनकी habit बन जाती है तो इसी तरह से आपको भी यही करना है आपको आपके सामने वाली व्यक्ति को कहना है कि मेरी आदत है कि मैं बहुत fast बोलता हूँ या मैं बहुत fast बोलती हूँ, इसलिए मैं जब भी fast बोलता हूँ या बोलती हूँ, तो आपको मुझे बताना है, आपको मुझे कहना है कि आपको ये वाक्य फिर से बोलना है, फिर आप जब फिर से उस वाक्यों को बोलेंगे, तब आप उस वाक्यों को slow speed के साथ बोल पाएं और आपको बार बार उस वाक्य को सही करने के लिए helpful हो सके अगर आपको कोई व्यक्ति आपके family के अंदर नहीं मिलती है तो आप हमें भी बता सकते हम आपको training provide करेंगे और आपको observe करेंगे ताकि आप भी अपनी बोलने की speed को control में रख सके साथ-साथ हम आपके साथ नहीं नहीं techniques को भी शेर करेंगे ताकि वो नहीं techniques को सीख कर आप अपनी speed को control में ला सके तो ये सबसे पहली tip हुई अब दूसरी जो tip है, वो दूसरी tip है कि बोलते समय शब्दों के उपर भार देके बोलिए ये हमारी favorite technique है हमें ये technique बहुत पसंदे और हम हमारे clients के उपर इस technique का इस्तिमाल करते है जब भी कोई व्यक्ति बहुत fast बोल रही होती है तो उस व्यक्ति को fast speed में से normal speed में लाने के लिए आपको उन्हें भार देके बोलना चाहिए, ऐसा suggest करना चाहिए आप उन्हें कह सकते हैं कि आप जो भी अब बोले तब भार देके बोलिएगा अगर आप भार देके बोलेंगे तो आपकी speed जो है वो कम हो जाएगी तो आप भी अगर इस video को देख रहे हैं और आपकी speed जो है वो बहुत fast है तो आपको करना यह है कि अपसे आपको भार देके बोलना है इसको भी हम उदारण के माद्यम से आपको समझाते हैं अब हम एक वाक्य बोलते हैं कि हम बोलने की speed को slow करना चाहते है तो इस वाक्य को भार देके कैसे बोला जा सकता है हम इस हमारे बोलने की speed को slow करना चाहते हैं तो ये क्या हुआ हमने शब्दों के उपर भार देके ये वाक्यों को बोला जब हम शब्दों के उपर भार देते हैं तो होता ये कि हमारा जो mind होता है हमारा जो brain होता है वो divert होके भार देने के उपर चला जाता है इसलिए automatically हमारी speed जो है वो control में आ जाती है हम ध्यान देते हैं कि हमें भार देना है इसलिए हमारा ध्यान जो है वो हम क्या bold रहे है उसके उपर कम होता है लेकिन भार देने के उपर होता है जब आप भार देते हैं तो automatically आपकी speed गन्ट्रोल में आ जाती है ये चीज experience करके अभी इस वीडियो के बाद कीजिएगा आपको पता चलेगा कि आपकी speed जो है इवन आप शुरुवात भी अभी से करेंगे मतलब कि ये वीडियो को देखने के बाद आप अगर एक बार जो है इसकी practice करते हैं बिना कुछ सीखने के बदले इसकी एक बार practice भी करते तो भी आपको पता चलेगा कि आपकी speed जो है वो slow हो जाएगी ठीक है दोस्तो तो इस चीज को apply कीजिएगा और शब्दों के उपर भार देके बोलने से हमारी speed slow हो जाती है तो ये दूसरी tip हुई तीसरी और आखरी tip हमारी और से ये है कि आपको smile करते हुए बोलना है ये चीज भी हमने हमारे client के उपर apply की हुई है और उनको benefit हो रहा है जब भी आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी बोलने की speed जो है वो fast हो गई है वैसे तो आपको लगता ही होगा इसलिए आप हमारी इस video को देख रहे होंगे तो आपको अगर ऐसा लग रहा है कि आपकी speed आप control में लाना चाहते है तो आपसे कीजिएगा ये कि जैसे हम अभी smile के साथ बात कर रहा है उसी तरह से आपको भी smile के साथ बात करनी है आपको जो भी बोलना है वो smile करने के साथ साथ बोलना है उदारन के तोर पर अगर आप ऐसा बोलना चाहते है कि ये lockdown जो है वो भी चालू है ये lockdown complete हो जाएगा उसके बाद हम office जाएंगे तो आप smile करते करते बोलिए ये lockdown जो है वो भी चालू है ये lockdown complete हो जाएगा उसके बाद हम office जाएंगे अगर आप smile करने के साथ साथ बोलेंगे आपका ध्यान कहाँ पर जाएगा सही है, smile के उपर जाएगा अगर आप smile के उपर अपना ध्यान देंगे तो automatically आपकी speed slow हो जाएगी दोस्तों यह हम आपको guarantee के साथ कह रहे है क्योंकि हमने इन चीजों को हमारे clients के उपर apply किया हुआ है और उनको फाइदा हो रहा है तो दोस्तों यह तीसरी tip हुई कि जिसकी मदद से आप अपनी बोलने की speed को slow कर सकते है दोस्तों हमने आपको यह 3 tips दिए के जिन 3 tips को follow करके या 3 में से अगर आप कोई भी tips को भी follow करते है तो आपको फाइदा तो हो गई लेकिन 3 tips को follow करेंगे तो आपको जल्दी फाइदा होगा और आपकी बोलने की speed जो है वो जल्दी control में आएगी फ्रेंड्स अगर आप अपनी बोलने की speed को control में लाना चाहते हैं और आप अगर ऐसा सोते हैं कि ये सारी technique तो अच्छी है लेकिन हमें practice के लिए भी वो कोई व्यक्ती चाहिए कि जो हमें observe कर सके और हमें इसके लिए practice करवा सके और भी नई चीजों को सिखा सके तो आप हमारे online training program को join कर सकते हैं नीचे दिये गए number के ओपर हमारा संपर कीजिए हम आपको हमारे online training program के बारे में जानकारी देंगे और आपको अपनी बोलने की speed को control में लाने के लिए help करेंगे साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ share कीजिएगा ताकि जो लोग इस problem को face कर रहे हैं वो लोग अपनी इस problem को control में ला सके या फिर solve कर सके इस वीडियो को complete करने से पहले हम आपको summary भी देना चाहेंगे हमने आपको 3 tips दी एक बार repeat करेंगे ताकि आप जब repeat कर रहे हैं वाके तब आप सही तरीके से उस वाक्य को बोले दूसरी tip हमने आपको ये दी कि बोलते समय शब्दों के उपर बार देना है उस reason से आपका जो mind है उसको आप divert कर सके वो बार देने के उपर ताकि आप अपनी speed को control में ला सके ये दूसरी tip हुई तीसरी और आखरी tip हमने आपको ये दी कि आप smile करके लोगों के साथ बातचित कीजिए कि जिससे आपका attention जो है वो smile करने के उपर जाएगा और आप अपनी बोलने की speed को control में ला पाएंगे दोस्तो ये सारी चीजे जो है वो हम आपको हमारे experience के उपर से बता रहा है ये प्रूव की हुई है चीजे हमने हमारे training program के अंदर दोस्तो पेंच जीजो को follow कीजिएगा आपको बहुत फाइदा होगा तो दोस्तो फिर मिलेंगे एक नई communication skills और public speaking skills की वीडियो के साथ तब तक के लिए thank you for watching